आइए यहाँ पे हम इस दिए हुए एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे स्क्वायर रूट के अंदर जो क्वांटिटी है वो ना ही सिर्फ एक कांस्टेंट है बल्कि एक वेरिएबल भी है x, और इसका क्यूब यहाँ पे किया गया है। तो हमने जो अभी तक सीखा है सेम लॉजिक से हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं और देखते हैं कि हमें यहाँ पे क्या मिलता है। तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा three times three times square root of 500 x cube, यानी कि इस अंदर वाले चीज़ को तो हम जो का त्यों लिख देंगे 500 एक्स क्यूब, और इस पूरे के ऊपर हाफ पावर हम लगा देंगे। स्क्वायर रूट का मतलब हुआ पावर हाफ, वो हमने यहाँ पे लगा दिया। अब ये जो हाफ है वो इस दोनों चीज़ों पे 500 पे और एक्स क्यूब इन पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा three times three times 500 इसकी power half times times x cube इसकी पावर भी हाफ यहाँ पे लग जाएगा। अब चलिए यहाँ पे थ्री तो जो का त्यों है उसके साथ हम आगे कुछ कर नहीं सकते हैं, तो उसको हम जो का त्यों छोड़ देते हैं। थ्री को हमने जो का त्यों छोड़ दिया। अब पहले हम इस 500 की पावर वन बाई टू को सिंप्लीफाई करते हैं, तो देखते हैं हमें क्या मिलेगा। 500 का स्क्वायर रूट यानी कि 500 की पावर हाफ, तो 500 को हम लिख सकते हैं 5 टाइम्स 100 और इस पूरे का यहाँ पे स्क्वायर रूट किया गया है, तो ये हो जाएगा square root of 5 times square root of 100 के बराबर। अब 5 तो खुद एक प्राइम नंबर है, तो इसका ये जो स्क्वायर रूट ऑफ 5 है वो तो जो का त्यों रह जाएगा, इससे ज़्यादा हम इसको सिंप्लीफाई कर नहीं सकते हैं, तो ये स्क्वायर रूट ऑफ 5 रह गया। लेकिन अगर 100 की बात करें तो ऐसा कौन सा नंबर है जिसको अगर हम दो बार खुद से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हमें 100 दे देगा। तो 10 टाइम्स 10, 10 टाइम्स 10 100 होता है, तो हम बोल सकते हैं कि 10 वो ऐसा नंबर होगा जिसको अगर हम दो बार खुद से मल्टीप्लाई करें तो हमें 100 मिल जाएगा, यानी 100 का स्क्वायर रूट यहाँ पे 10 आ जाएगा, यानी कि स्क्वायर रूट ऑफ 500 की वैल्यू आ जाएगी 10 times square root of 5 के बराबर। तो इस चीज़ को हम यहाँ लिख देते हैं कि ये वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी इतना 10 times multiplied by 10 times square root of 5। अब अगले पे आते हैं, तो यहाँ पे हमें दिया हुआ है x की पावर 3 इसकी पावर हाफ लिखा गया है। तो चलिए इसको हम थोड़ा सा एक्सपैंड करते हैं। तो x का क्यूब, x के क्यूब को हम लिख सकते हैं, इस पार्ट की अब हम बात कर रहे हैं, तो x के क्यूब को हम लिख सकते हैं x square times x, base same है, यहाँ पे 2 है पावर, यहाँ पे 1 है पावर, तो 2 और 1 आपस में जुड़ जाएंगे और हमें ये x cube ही दे देगा, और इस पूरे के ऊपर हाफ पावर लगा हुआ है। अब इस हाफ को हम इस पे डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं तो ये हमें दे देगा एक्स स्क्वायर की पावर हाफ टाइम्स एक्स की पावर हाफ। अब इसको अगर थोड़ा और अच्छे तरीके से लिखा जाना चाहें, अगर हम लिखना चाहें इसको, तो इसको लिख सकते हैं इक्वल टू एक्स स्क्वायर का यहाँ पे स्क्वायर रूट किया गया है और फिर एक्स का भी यहाँ पे स्क्वायर रूट किया गया है। लेकिन यहाँ पे हमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिख रही है और इसको समझने के लिए हम थोड़ा सा यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूँ, मान लीजिए हम यहाँ पे लिखते हैं 25, 25 हम यहाँ पे लिखे 25 और इसका स्क्वायर रूट हम यहाँ पे ले तो इसकी वैल्यू क्या होगी, तो हम बोलेंगे 5, क्योंकि 5 टाइम्स 5 25 होता है। लेकिन हमने कुछ वीडियोस पहले देखा था कि हम इसको सिर्फ 5 बोलेंगे, हम इसकी वैल्यू नेगेटिव 5 के बराबर नहीं लेंगे। हालांकि नेगेटिव 5 टाइम्स नेगेटिव 5 भी 25 ही होता है, लेकिन जब भी हम यहाँ पे स्क्वायर रूट की बात कर रहे हैं, हम यहाँ पे प्रिंसिपल या फिर पॉजिटिव स्क्वायर रूट की ही बात करते हैं, इसलिए इसकी वैल्यू हम हमेशा पॉजिटिव लेते हैं, नेगेटिव नहीं लेते हैं। अब इसको आप स्क्वायर रूट ऑफ 25 करके लिखें या फिर इसको आप ऐसे लिख दें स्क्वायर रूट ऑफ 5 स्क्वायर। अभी भी इसकी वैल्यू यहाँ पे हम 5 ही लेंगे, ना कि नेगेटिव 5। तो सेम फंडा यहाँ पे काम करेगा। एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट यानी कि ये तो एक्स के बराबर होगा, लेकिन चूंकि हमें इस एक्स को पॉजिटिव रखना है, एक्चुअली इसे नॉन नेगेटिव रखना है, ज़ीरो भी हो सकता है, बस ये नेगेटिव नहीं होना चाहिए, तो वो करने के लिए हम यहाँ पे मॉड लगा देंगे, हम एक्स का एब्सोल्यूट वैल्यू ले लेंगे कि अगर एक्स नेगेटिव भी होता है तो उसका मॉड लगा के हम उसको पॉजिटिव कर देंगे, और वो इस दिए हुए एक्सप्रेशन की यहाँ पे square root of x square उसकी वैल्यू हो जाएगी मॉड ऑफ एक्स, और ये स्क्वायर रूट ऑफ एक्स तो जो का त्यों आ जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ एक्स। तो ये सिंप्लीफाई होके हमें दे देगा mod of x times square root of x के बराबर। और दूसरी चीज़ जो हमें यहाँ पे ये दिख रही है कि यहाँ पे जो ये स्क्वायर रूट है इसके अंदर भी एक x आ रहा है। अब इसको डिफाइन होने के लिए x को हमेशा ज़ीरो या फिर उससे बड़ा ही होना पड़ेगा। अब मान लीजिए अगर हम कुछ ऐसा लिख दें कि square root of negative twenty five, मान लीजिए हम यहाँ पे ऐसा लिख दें, तो क्या ये कभी वैलिड होगा रियल नंबर्स के केस में? क्योंकि हमें ऐसा कोई नंबर मिल ही नहीं सकता रियल नंबर्स में जिसको अगर हम दो बार मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एक नेगेटिव वैल्यू मिले। क्योंकि अगर हम दो नेगेटिव नंबर्स भी लेते हैं, दो सेम नेगेटिव नंबर्स, तो उनका मल्टीप्लिकेशन हमें पॉजिटिव दे देगा, और अगर हम दो पॉजिटिव नंबर्स लेते हैं तो उनका मल्टीप्लिकेशन खैर पॉजिटिव ही होता है। तो किसी भी केस में हमें एक नेगेटिव क्वांटिटी तो नहीं ही मिलेगी। हाँ, अगर हम इमेजिनरी नंबर्स की बात करें तब इसका सोल्यूशन ज़रूर आएगा, लेकिन अभी हमें वो नहीं पढ़ना है, उससे हम अभी दूर हैं, तो उसके बारे में अभी हम बात नहीं करते हैं। अभी हम सिर्फ रियल नंबर्स की बात करते हैं, और रियल नंबर के केस में अगर ये नेगेटिव होता है तो इसका कोई सोल्यूशन नहीं आ पाएगा। इसीलिए इस एक्सप्रेशन को देख के हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पे हम कुछ भी एक्स को रखें लेकिन वो हमेशा ज़ीरो या फिर उससे बड़ा होना चाहिए।
तो फाइनल इसको थोड़ा सा और इसको साफ सुथरे तरीके से लिख देते हैं, सिंप्लीफाई कर देते हैं। तो three times ten, three times ten हमें दे देगा थर्टी, मॉड एक्स तो जो का त्यों आ जाएगा, और स्क्वायर रूट ऑफ फाइव और square root of x combine होकर हमें दे देंगे square root of five x. ये जो हमें यहाँ पे एक्सप्रेशन मिल गया वो दिए हुए एक्सप्रेशन का सिंप्लीफाइड वर्जन हो जाएगा।